Welcome dear learners, welcome to my YouTube channel Zero Association. So bending moment diagram और shear force diagram जिनको बिल्कुल भी बनाना नहीं आता है, ये क्लास बिल्कुल बेसिक से उन्हीं के लिए है, ठीक है। तो जो भी आपने प्रीवियस अभी तक ज्ञान लिया हुआ था उसको एक तरफ रखिए और यहाँ पर फोकस करिए। गारंटी देता हूं कि कुछ समय बाद आपको धीरे-धीरे प्रैक्टिस के बाद आपको अगर ये पॉइंट्स आप लोग कुछ इस वीडियोस को फॉलो करते हुए चलेंगे तो आपको कुछ भी ऐसा नहीं होगा कि आपको लगेगा कि यार ये नहीं बन सकता, ठीक है। तो पहला पॉइंट जो है आज का, ये मैं दिखा रहा हूं कि relation between loading, bending moment and shear force. कभी भी किसी बीम पर एक लोड आता है, उसकी वजह से बेंडिंग मोमेंट डायग्राम और shear force diagram बनते हैं। उनके बीच में कुछ एक बहुत, अ, माइनर से रिलेशंस होते हैं जिनको हमें जानना बहुत जरूरी है, और ये रिलेशन अगर आप याद रखेंगे तो आपको आगे चलकर कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। तो पहला रिलेशन है, in there if there is a point load at a section. मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर्स में कुछ कुछ चीजें पढ़ाई भी हैं, आप चाहे तो उनको फॉलो भी कर लेंगे तो आपको काफी कुछ क्लियर हो जाएगा कि कौन किस किस टाइप के लोड होते हैं, कौन सी बीम होती है, किस टाइप के सपोर्ट्स होते हैं। तो if there is a point load at a section then the shear force suddenly change but the bending moment remains the same. तो यहां पर इस पॉइंट पर आपको ध्यान रखने की जरूरत है कि अगर कहीं पर भी किसी भी बीम में पॉइंट लोड लगा होगा तो उस पॉइंट लोड पर shear force diagram suddenly change होगा, ये ध्यान रखिएगा। Shear force diagram suddenly change होगा but bending moment remains same. Bending moment जैसा चल रहा था वैसा ही चलता रहेगा, बेंडिंग मोमेंट के सेहत पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। Second, if there is no load between two points, अगर दो पॉइंट्स के बीच में बीम में कोई भी लोड ना लग रहा हो तो then the shear force does not change but the bending moment change linearly. तो shear force diagram बिल्कुल भी चेंज नहीं होता है, मतलब shear force diagram बिल्कुल सीधा मूव करता है but bending moment linearly change होता है। Third point, if there is a UDL, uniformly distributed load between two points, then the shear force change linearly. Linearly का मतलब यहां पर दो लाइन आ रही है, एक ये जो, अ, shear force does not change, does not change का मतलब जीरो डिग्री के कर्व को वो फॉलो कर रहा है, जीरो डिग्री का कर्व मतलब सीधे, और लीनियरली का मतलब है वन डिग्री के कर्व, स्ट्रेट लाइन बट किसी इंक्लिनेशन के साथ। तो यूडीएल अगर दो पॉइंट्स के बीच में लग रहा है तो shear force diagram जो है वो लीनियरली चेंज करेगा, मतलब किसी एंगल पर लेकिन सीधी लाइन पर नीचे झुकेगा, बट वहां पर बेंडिंग मोमेंट पैराबोलिक लॉ को फॉलो करेगा, मतलब बेंडिंग मोमेंट जो होगा आपका वो पैराबोलिक लॉ को फॉलो करेगा, पैराबोला बनेगा।
सिमिलरली अगर यूवीएल हो, यूनिफॉर्मली वेरिंग लोड किसी दो पॉइंट्स के बीच में हो, तो shear force diagram parabolic law को फॉलो करेगा और bending moment diagram cubic law को फॉलो करेगा। यहां से एक चीज आपको कॉमन देखने को मिलेगी, जो भी शियर फोर्स और बेंडिंग मोमेंट में चेंजेस आ रहे हैं, अगर bending moment shear force diagram straight line बन रहा है या फिर नहीं चेंज हो रहा है तो bending moment diagram linearly change होगा। अगर shear force diagram linearly change हो रहा है तो बेंडिंग मोमेंट पैराबोलिक चेंज हो रहा है, और अगर shear force diagram parabolic change हो रहा है तो bending moment diagram cubic law को चेंज कर रहा है। मतलब एक डिग्री ज्यादा की लाइन हमेशा बनेगी शियर फोर्स डायग्राम और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम के बीच में, यह हमेशा ध्यान रखिएगा। तो ये आपके कुछ पॉइंट्स हैं जिनको वीडियो पॉज करके आप देख लीजिएगा, जो आपके हमेशा, अ, यूज में आएंगे। इसके बाद मैं आपको एक एक टॉपिक पर न्यूमेरिकल करवाता जाऊंगा जो आपके कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे। तो जैसा कि आपको बोर्ड पर दिख रहा है, पहली प्रॉब्लम है, एक सिंपली सपोर्टेड बीम है जिस पर दो पॉइंट लोड एक्ट कर रहे हैं सी और डी पर। ए बी एक सिंपली सपोर्टेड बीम है जिसके दोनों सपोर्ट्स के बीच में 2.5 मीटर की दूरी है। पहला लोड जो 2 किलो न्यूटन का लग रहा है वो ए से 1 मीटर की दूरी पर है, और जो 4 किलो न्यूटन लग रहा है पॉइंट डी पर वो बी से 1 मीटर की दूरी पर है। अब इसका हमें बेंडिंग मोमेंट डायग्राम और शियर फोर्स डायग्राम बनाना है। इसके लिए हम, मैं आपको हमेशा याद रखिएगा वो जो 4 पॉइंट्स अभी लिखाए थे, मैं वो पॉइंट आपको बार-बार रिमाइंडर कराता जाऊंगा कि वहां पर मैंने कुछ ऐसा बोला था। तो सबसे पहले हमें क्या करना होता है, हमें रिएक्शन निकालने होते हैं। ध्यान से देखिएगा, समझते जाइएगा, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो रिएक्शन एट ए को मैं आर ए लिख लेता हूं, रिएक्शन एट बी को मैं आर बी लिख लेता हूं। क्यों इनको रिएक्शन बोला जाता है? क्योंकि 2 और 4 किलो न्यूटन के जो लोड आ रहे हैं उस, उस एक्शन को रिएक्ट कर रहा है ये, तो इसीलिए इसको रिएक्शन, इस एक्शन के अगेंस्ट में ये हो रहा है, इसलिए इसे रिएक्शन बोलते हैं। तो पहली इक्वेशन मैं ये लिख सकता हूं, आप देख रहे हैं कि 2 किलो न्यूटन और 4 किलो न्यूटन का जो लोड एक बीम पर आ रहा है वो स्प्लिट होकर ए और बी सपोर्ट पर ही जा रहा है। तो इसके द्वारा मैं ये लिख सकता हूं कि R A plus R B, reaction at A and reaction at B will be equal to 2 plus 4। ऊपर से आने वाले दोनों लोड नीचे लगने वाले लोड्स के बराबर होंगे, तो this is 6 kilo newton, equation number 1। ठीक है, यहां तक क्लियर है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, हमें यह समझ में आ गया कि 6 किलो न्यूटन का लोड ए और बी, अ, दोनों के लिए आएगा, लेकिन अब हमें इंडिविजुअली निकालना है कि ए पर कितना, बी पर कितना। अब इस इक्वेशन में आपको दिख रहा है दो अननोन है, इक्वेशन एक है, वैल्यू नहीं आ पाएगी, तो दूसरी इक्वेशन हम मूवमेंट से लेंगे। तो मूवमेंट हम दो तरीके से ले सकते हैं, या तो हम ए से ले सकते हैं या तो हम बी से ले सकते हैं। मैं दोनों आपको सिखा दूंगा। तो सबसे पहले मैं लेता हूं Taking moment about A, तो ए से अगर मैं मूवमेंट लेता हूं तो ध्यान से देखिएगा, पॉइंट ए से मैं मूवमेंट लेना स्टार्ट कर रहा हूं, इस वर्ड को ध्यान रखिएगा। तो ए से मैं स्टार्ट करूंगा तो पॉइंट ए से सबसे दूर से मैं स्टार्ट करूंगा और पॉइंट ए की तरफ आता जाऊंगा। तो पॉइंट ए से जब मैंने सबसे दूर देखा तो मुझे मिला आर बी। कितनी दूरी पर पॉइंट ए से? 2.5 मीटर की दूरी पर, ठीक है। अब चूंकि ये आरबी क्लॉकवाइज मूवमेंट जनरेट कर रहा है, या फिर मैं ऐसे सिंपल भाषा में आपको बताऊं तो ऊपर की ओर है, तो इसलिए मैंने इसको प्लस में लिया है। अब मैं उससे जब और ए की तरफ आऊंगा तो मुझे मिलेगा पॉइंट डी, जिस पर लग रहा है 4 किलो न्यूटन का लोड, और किधर की ओर? नीचे की ओर, इसलिए मैं इसको ले लूंगा माइनस, ठीक है। अब कितना लोड लग रहा है? 4 किलो न्यूटन का। अब मूवमेंट हम कहां से ले रहे हैं? पॉइंट ए से। तो पॉइंट ए से पॉइंट डी की दूरी कितनी है? तो 1 इंटू जीरो पॉइंट फाइव, तो दिस इज 1.5। फिर हम आगे आएंगे 2 किलो न्यूटन का नीचे, इसलिए माइनस कितना लोड? 2 किलो न्यूटन इंटू 1 मीटर, वहां से ए से ही हम ले रहे हैं सारी दूरी, इक्वल टू 0। तो यहां से मैं आर बी की वैल्यू निकाल लूंगा। साइंटिफिक कैलकुलेटर सब लेकर बैठे ही होंगे, तो निकालिए, वीडियो पॉज करके निकालिएगा, मेरे पास वैल्यूज हैं। तो मैं आरबी की वैल्यू बोल सकता हूं RB equal to 3.2 kilo newton. अब आरबी की वैल्यू इक्वेशन नंबर 1 में रखिए, आरए की वैल्यू आ जाएगी। तो आरए की वैल्यू मेरे पास आ रही है that is 2.8 kilo newton. तो आरए और आरबी की वैल्यू मैंने निकाल ली, ठीक है। तो रिएक्शन एट ए और रिएक्शन एट बी मुझे मिल गया, तो मैं यहां पर ब्रैकेट में लिख लेता हूं, this is 2.8, this is 3.2, ठीक है। अब केवल मुझे अभी रिएक्शन मिले हैं, अब मुझे बनाना है शियर फोर्स के लिए वैल्यू। तो शियर फोर्स के लिए मैं क्या करूंगा, for shear force, shear force के लिए मैं ए पॉइंट से स्टार्ट करूंगा। तो देखिए, तो पॉइंट ए पर अगर मैं बोलूं F A, force at A, तो क्या फोर्स लग रहा है पॉइंट ए पर? आपको मिल चुका है पॉइंट ए पर फोर्स 2.8, तो मैं ये लिख सकता हूं equal to R A that will be equal to 2.8 kilo newton, ठीक है। अब जैसे ही 2.8 का यहां पर लग रहा था लोड, अब मैं आगे बढ़ा, मैं पहुंचा पॉइंट सी पर। सी पर मुझे 2 किलो न्यूटन का लोड लग रहा है। अब 2.8 ऊपर की ओर, 2 किलो न्यूटन नीचे की ओर, तो पॉइंट एट सी मैं ये बोल सकता हूं 2.8 पहले से आ रहा था, 2 किलो न्यूटन ने उसको काउंटर एक्ट किया, तो मेरे पास बचा 0.8 किलो न्यूटन।
ठीक है, अब मुझे पॉइंट सी तक वैल्यू मिल गई। पॉइंट सी से मैं पॉइंट डी पर पहुँचा तो एफ डी, पॉइंट डी तक कितनी वैल्यू थी, 0.8, ठीक है, प्लस का। अब वहाँ पर मुझे डी नीचे की ओर लगता मिला 4 किलो न्यूटन का लोड, तो यहाँ से मुझे मिला minus three point two kilo newton. अब एक चीज यहाँ पर ध्यान रखिएगा, अगर यहाँ पर minus three point two kilo newton इसके बराबर नहीं आता तो मतलब मैंने यहाँ पर कैलकुलेशन में कोई गलती की है, ठीक है। और पॉइंट बी पर मैं पहुँच गया, एफ बी, वहाँ पर वैल्यू है 3.2 किलो न्यूटन की, ठीक है। अब इसके ये पॉइंट्स मुझे मिले 2.8, 0.8, 3.2 और 3.2, माइनस और प्लस। इसके बेस पर मैं शियर फोर्स डायग्राम बनाने की कोशिश करता हूँ। तो ये एक लाइन हम खींच लेते हैं जिसके ऊपर प्लस की वैल्यू बनाएँगे, नीचे माइनस की वैल्यू बनाएँगे। तो ए पर कितना, 2.8, ये 2.8 मैंने खींच दिया। पॉइंट सी पर 0.8, तो ये मैंने कहीं यहाँ पर 0.8 की वैल्यू बना ली, ठीक है। पॉइंट डी पर माइनस थ्री पॉइंट टू, तो मैं यहाँ पर कहीं बना लेता हूँ 3.2, और बी पर भी, बी पर मुझे प्लस थ्री पॉइंट टू मिल रहा है, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पर ध्यान से, उन चार पॉइंट्स को फिर से ध्यान करिए। मैंने क्या बोला था कि जब दो पॉइंट्स के बीच में कोई भी लोड ना हो तो shear force diagram constantly move करता है या फिर चेंज नहीं होता है। तो ए और सी के बीच में कोई लोड है क्या? नहीं है, तो ये लीनियरली जाएगा, ये एक सीधी लाइन है ना, लीनियरली जाएगा, और फिर यहाँ से ऐसे मैं इसको यहाँ मिलाऊँगा, ठीक है। पॉइंट एट पर मिल गया मुझे। अब सी और डी के बीच में कोई लोड है क्या? नहीं है, तो फिर ये यहाँ से कॉन्स्टेंटली मूव करेगा और यहाँ जाएगा, तो यहाँ से और फिर ये नीचे जाएगा 3.2 पर, माइनस थ्री पॉइंट टू था सी पर, डी पर, तो देखिए डी पर माइनस थ्री पॉइंट टू। अब फिर यहाँ से ए डी और बी के बीच में कोई लोड नहीं है तो फिर ये कॉन्स्टेंटली मूव करेगा, और मुझे पॉइंट डी पर प्लस थ्री पॉइंट टू मिला तो प्लस थ्री पॉइंट टू मैं ऊपर चला जाऊँगा और फिर से मैं इसी पॉइंट पर पहुँच गया। ये बन गया मेरा शियर फोर्स डायग्राम, जिसे मैं शॉर्ट फॉर्म में एस एफ डी भी लिख सकता हूँ। ये प्लस की वैल्यू है, ये भी प्लस की वैल्यू है और ये माइनस की value. Clear? Shear force diagram clear हो गया। अब मैं बनाऊँगा बेंडिंग मोमेंट के लिए वैल्यूज निकालूँगा। तो फॉर बेंडिंग मोमेंट, तो बेंडिंग मोमेंट के लिए जब मैं वैल्यू निकालूँगा तो ध्यान से देखिए, ये पॉइंट ए है, पॉइंट सी है, डी है और पॉइंट बी है। इन पर हमें शियर फोर्स की वैल्यू मिल चुकी है, या फिर मैं ऐसा बोल सकता हूँ कि मुझे वैल्यूज मिल चुकी हैं। तो बेंडिंग मोमेंट, हम हमेशा एक चीज ध्यान रखेंगे, पहली लाइन कि सिंपली सपोर्टेड बीम में सपोर्ट्स पर बेंडिंग मोमेंट जीरो होते हैं। तो मुझे दो जगह तो मिल गया, ए और बी पर जीरो। क्यों जीरो होते हैं, कोई अगर आपसे कल के दिन पूछ ले तो मान लीजिए आप पॉइंट ए पर मोमेंट निकाल रहे हैं, तो मोमेंट तो पॉइंट ए पर फोर्स कितना है 2.8, और पॉइंट ए पर पॉइंट ए की दूरी कितनी है जीरो, इसलिए जीरो। पॉइंट बी पर पॉइंट बी से दूरी कितनी है जीरो, और मोमेंट निकालने के लिए हम लोड इंटू डिस्टेंस करते हैं, तो डिस्टेंस यहाँ पर जीरो, इसलिए वैल्यू जीरो। ठीक है, तो बेंडिंग मोमेंट के लिए हम जो वैल्यू निकालेंगे ध्यान से देखिए, तो पहला ए पर निकालूँगा मैं, M A equal to zero. ठीक है, अब मैं पॉइंट सी पर पहुंचूँगा, that is M C. Point C पर लोड कितना, 2 किलो न्यूटन का लोड। ठीक है, 2 किलो न्यूटन का लोड आपको दिख रहा है बीम पर, लेकिन एक्चुअल लोड कितना है, अगर मैं यहाँ पर बोलूं तो this is 2.8 यहाँ पर था, यहाँ पर भी 2.8, यहाँ पर 0.8, यहाँ पर 0.8, सारी जगह मैंने वैल्यू लिख दी, यहाँ पर भी 3.2, ये वैल्यूज मैंने लिख दी जो यहाँ से आई थी मेरे पास। अब देखिए आप पॉइंट सी पर खड़े हैं, आप पॉइंट सी पर खड़े हैं, पॉइंट सी से आपने पॉइंट ए की तरफ देखा तो आपको एक ऐसा मूवमेंट निकालना है, तो पॉइंट सी से पॉइंट ए की तरफ जब आपने देखा तो लोड कितना है, देखिए फिगर से 2.8 का लोड है, कितनी दूरी तक, 1 मीटर की दूरी तक। तो मैं यहाँ लिख सकता हूँ 2.8 इंटू वन, यहाँ पर वैल्यू आ जाएगी 2.8 किलो न्यूटन मीटर। यूनिट देखना 2.8 किलो न्यूटन मीटर, यहाँ पर यूनिट क्या थी, किलो न्यूटन, मतलब केवल फोर्स की बात हो रही थी। यहाँ कहीं मैंने लेंथ का मल्टीप्लाई नहीं किया था, लेकिन यहाँ पर मैंने 1 लेंथ का मल्टीप्लाई किया। सिमिलरली मैं पॉइंट डी पर पहुंचूँगा, पॉइंट डी से पास कौन सा सपोर्ट है उधर, तो एम डी अगर मैं निकालूं तो पॉइंट यहाँ पर कौन सा लोड है, पॉइंट यहाँ से इधर की ओर, तो इधर की ओर अगर मैं जाऊँगा तो 3.2 का लोड है, अगर बी की तरफ मैं जाऊँ तो 3.2 into one equal to 3.2 kilo newton metre. अब यहाँ पर बहुत लोगों का यह भी सवाल आएगा, सर यहाँ पर माइनस था, माइनस साइन कभी भी ये नहीं दिखाता है कि वो माइनस था। माइनस साइन साइन को डिनोट करता है कि जो प्लस था उसके अपोजिट साइन आ रहा है, इसलिए वो माइनस। तो मोमेंट और फोर्स कभी भी माइनस में नहीं आते हैं, ठीक है। लेकिन फिर भी हम यहां पर दिखाते हैं क्योंकि हमें अपोजिट साइन चाहिए होते हैं कि कहां पर शियर फोर्स डायग्राम बने। तो ये वैल्यूज आ गई और पॉइंट बी पर जब मैं पहुंचूंगा M B that is zero. अगर किसी को यहां पर भी कोई डाउट होता है तो फ्रीक्वेंटली मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। अब मैं इसके बेस पर शियर, अ, बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनाऊंगा इस पॉइंट पर। तो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम देखिए, ए पर जीरो, बी पर जीरो मतलब सपोर्ट पर जीरो, सी पर कितना 2.8, तो यहां पर मैं एक निशान बना लेता हूं जो 2.8 को डिनोट करेगा। यहां पर 3.2 का मैं एक निशान बना लेता हूं। और अब चार पॉइंट लिखाए थे, तो दूसरा पॉइंट देखिए कि जब shear force diagram linearly move करता है, जब मूव नहीं करता है मतलब कांस्टेंट रहता है या फिर नो चेंज आपने लिखा होगा, तो वहां पर बेंडिंग मोमेंट लीनियरली मूव करता है। तो मैं इसको लीनियरली मूव करा दिया, यहां पर भी सेम, यहां पर भी लीनियरली मूव करा दिया, यहां पर भी सेम, यहां पर भी। तो ये एक पॉजिटिव बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बन गया। This is shear force diagram. तो शियर फोर्स डायग्राम भी बन गया मेरा, बेंडिंग मोमेंट डायग्राम भी बन गया। तो ऐसे ही हमारे बेंडिंग मोमेंट डायग्राम और शियर फोर्स डायग्राम बनते हैं। इनमें कोई भी रॉकेट साइंस नहीं होता, सिंपल एक एक पॉइंट्स को एनालाइज करते जाइए। ऐसे ही मैं आपको और भी लोडिंग कंडीशंस के लिए और भी न्यूमेरिकल अभी करवाऊंगा, ठीक है। तो इसको ध्यान से वीडियो पॉज करके एक बार देख लीजिए और फिर कोई भी डाउट आता है तो कमेंट सेक्शन में बिल्कुल फ्रीक्वेंटली पूछिए। So next type of problem जो आपके पास एक सिंपली सपोर्टेड बीम है और इस सिंपली सपोर्टेड के किसी एक पोर्शन पर एक यूडीएल लगा हुआ है। आपको दिख रहा है सी और डी के बीच में एक यूडीएल लगा है। तो एक बीम ए बी है जो 5 मीटर लंबी है, सपोर्ट ए से 1 मीटर दूरी पर आपका एक यूडीएल स्टार्ट हो रहा है और पॉइंट डी पर जो 2 मीटर तक पूरा फैला हुआ है उस पर जाकर वो यूडीएल खत्म हो जा रहा है। तो आपको इसका सिम-, सिंपल शियर फोर्स डायग्राम और बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनाना है। एक बार कोशिश करिए वीडियो पॉज करके बनाने की, मैं तो बताऊंगा ही। तो जैसा कि मैंने सबसे पहला स्टेप आपको बताया था कि आपको रिएक्शन निकालने हैं, reaction at A and reaction at B, पहला स्टेप हमारा यही रहता है। तो हमने रिएक्शन एट ए और रिएक्शन एट बी निकालने के लिए आपको बताया था कि ऊपर से लगने वाले सारे फोर्स और नीचे से लगने वाले सारे फोर्स को बराबर करते हैं। तो ऊपर से लगने वाला फोर्स क्या है, 10 किलो न्यूटन, और नीचे से जो हमने रिएक्शन बोला है ए और बी, तो मैं इसके थ्रू मैं ये लिख सकता हूं कि R A plus R B will be equal to 10 kilo newton का वो पॉइंट लोड नहीं है, जैसा प्रीवियस लेक्चर में हमने क्या किया था, 2 और 4 को जोड़ दिया था। क्यों? क्योंकि वो पॉइंट लोड था। बट यहां पर आप उसकी यूनिट से ही पहचान सकते हो कि 10 किलो न्यूटन पर मीटर की लेंथ पर लग रहा है, तो लोड कितना होगा, 2 मीटर की लेंथ पर लगा है, मतलब 10 इंटू टू, तो this is 10 into two. क्यों 2? क्योंकि 10 किलो न्यूटन पर मीटर की लेंथ पर लग रहा है इसलिए। सो 20 किलो न्यूटन, ठीक है, ये हुआ इसकी लोड इंटेंसिटी होगी। तो रिएक्शन एट ए और रिएक्शन एट बी को अगर हम जोड़ दें तो हमारे पास ये आएगा इक्वेशन नंबर 1। अब हमें अननोन दो हैं, एक रिएक्शन से मिलेगा नहीं, तो मोमेंट ले लेते हैं। So taking moment about A, तो ए के साइड से हम मोमेंट लेते हैं। तो ए के साइड से जब मैं मोमेंट लेना स्टार्ट करूंगा तो जहां से हम मोमेंट लेना स्टार्ट करते हैं उसके सबसे दूर पॉइंट को हम देखते हैं। तो सबसे दूर पॉइंट है यहां पर हमारा आर बी या फिर बी। तो आर बी ए से कितनी दूरी पर, 5 मीटर की दूरी पर, माइनस, या तो माइनस लगा लीजिए या तो इक्वल टू के उधर कर दीजिए, तो इक्वल टू में लगा के उधर साइड लिख लेता हूं। अब मैं पॉइंट बी से और पास आऊंगा तो मैं पहुंचूंगा पॉइंट डी पर। तो मुझे देखकर बताइए पॉइंट डी पर कोई एक्स्ट्रा लोड लगा क्या? नहीं लग रहा है। तो मैं क्या बोलूंगा अब, लेकिन जैसे ही मैं पॉइंट डी से आगे बढ़ना स्टार्ट कर रहा हूं वहां पर एक और लोड स्टार्ट हो जा रहा है, that is 10 kilo newton पर मीटर। तो मैं इसके लिए क्या करूंगा, तो मैं ये लिख सकता हूं 10 इंटू टू, ये मेरा लग गया लोड। अब मुझे ये भी तो देखना होगा कि ये पॉइंट ए से कितनी दूरी पर है। तो पॉइंट लोड अगर लग रहा होता तो मैं बता देता कि सर ये डी पर लग रहा है, मतलब यहां से 3 मीटर की दूरी पर है। अगर सी पर लग रहा होता तो मैं बोलता 1 मीटर की दूरी पर है। लेकिन एक यूडीएल कहां पर हम मानते हैं, हम मानते हैं यूडीएल के सेंटर ऑफ ग्रेविटी या सेंट्रॉइड पर, that is half of the section. क्योंकि यूडीएल को मैंने ऐसा तो बना दिया है, लेकिन यूडीएल अगर मान लीजिए कोई एक बीम है और इस पर यूडीएल लग रहा है तो वो कुछ ऐसे लग रहा होता है, है ना, क्योंकि ये बराबर है तो ये कुछ ऐसा लग रहा होता है। तो इसका सेंटर ऑफ जो पॉइंट होगा that is called is centre of gravity, या फिर इसी के सेंट्रॉइड को हम बोलते हैं। तो सेंट्रॉइड पर हम कंसंट्रेटेड मानते हैं। अगर मैं आपको एक प्रैक्टिकल के थ्रू दिखाऊं, अगर इस बीम पर लोड लग रहा होगा और मैं बोलूं कि बेटा ये बीम ऐसे कुछ डिफ्लेक्ट करेगी, तो मैक्सिमम डिफ्लेक्शन कहां होगा, मिड ऑफ the section पर होगा। इसीलिए हम इसके मिड ऑफ the section को मानकर चलते हैं कि यहीं पर जो भी लोड लग रहा है वो कंसंट्रेटेड होगा। तो 10.2, 10 इंटू टू ये लोड इंटेंसिटी है, और ए से उसकी दूरी कितनी होगी इसके मिड ऑफ the section पर, मतलब 2 का आधा 1, और यहां से कितनी दूरी, 1 प्लस 1 that is 2।
ठीक है, ये आ गया हमारे पास। अब इसको आप सॉल्व कर दीजिए सीधे, तो आपके पास, अ, जो आरबी की वैल्यू आ जाएगी, सॉल्व करके, वीडियो पॉज करके सॉल्व करके मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। मेरे पास वैल्यूज हैं तो यहां पर मैं लिख दूंगा, इसको सॉल्व करने पर आएगा 8 किलो न्यूटन या 8 किलो न्यूटन, और इस, इस वैल्यू को इस इक्वेशन में रखेंगे तो मेरे पास आर ए की वैल्यू भी आ जाएगी, that is 12 kilo newton. तो मेरे पास आर ए और आर बी की वैल्यू आ गई। ठीक है, यहां तक कोई डाउट नहीं होना चाहिए। अब हमको निकालना है शियर फोर्स, तो शियर फोर्स हम निकालेंगे। जब हम शियर फोर्स निकालते हैं तो आपको पता है कि हमें लेंथ से कोई मतलब नहीं होता, हम केवल फोर्स, फोर्स निकालते जाते हैं। हम किसी एक पॉइंट से स्टार्ट करते हैं। हाँ, यहां पर मैं एक चीज और आपको बता दूं, अगर ये रिएक्शन आप बी से लेते, टेकिंग मोमेंट अबाउट बी, तो क्या करते, आर ए इंटू फाइव, फिर टेन इंटू टू, और इसके मिड पॉइंट से यहां तक की दूरी that is 3 metre, तो उसका मल्टीप्लाई यहां 3 कर देते और यहां पर आर ए कर देते, तो वैल्यू आर ए की आती, और फिर इस इक्वेशन में रख के आप आर बी की वैल्यू निकालते। ठीक है, तो जिस पॉइंट से आप लेंगे उसके अपोजिट वाले का रिएक्शन की वैल्यू आएगी, ये ध्यान रखिएगा। फिर अब देखिए शियर फोर्स में हम क्या स्टार्ट करते हैं, किसी एक पॉइंट से, तो ए पॉइंट पर हमने देखा तो एफ ए, पॉइंट ए पर क्या लोड लग रहा है मैं यहां लिख देता हूं, है ना। तो आर ए आ रहा है मेरा 12 और आर बी आ रहा है मेरा 8। तो F A equal to R A equal to 12 kilo newton, 12 kilo newton का लोड आया। अब मैं बढ़ा आगे, अब मैं जब आगे गया तो मुझे यहां पर चाहिए है वैल्यू सी पर, तो एफ सी। अब आप अगर फिगर को देखेंगे तो ए से सी के बीच में कोई लोड में चेंजेस नहीं हो रहे हैं। यहां पर 12 था तो पॉइंट सी पर भी मैं लिख सकता हूं 12 किलो न्यूटन, क्योंकि कोई चेंजेस नहीं हुए। अब मैं पहुंचा पॉइंट डी पर। जब मैं पॉइंट डी पर पहुंचा तो मैंने देखा कि एक लोड इंट्रोड्यूस हुआ है that is called UDL, और यहां से एक लोड 12 किलो न्यूटन का चला, चलता हुआ आ रहा था, तो 12 माइनस 10 किलो न्यूटन, माइनस क्यों, अपोजिट है उसके, तो 10 इंटू 2 ये क्या है, उसकी लोड इंटेंसिटी। इसको आप मल्टीप्लाई करोगे और जब सॉल्व कर दोगे तो आपके पास आ जाएगा minus eight, minus eight kilo newton point D पर, और पॉइंट डी पर आपकी वैल्यू आ जाएगी। और आप यहां पर देख रहे हो पॉइंट डी पर माइनस एट आया और पॉइंट बी पर प्लस एट आ रहा है, मतलब हमने जो कैलकुलेशन किया वो बिल्कुल सही है। तो पॉइंट बी पर मैं लिख लेता हूं that is 8 kilo newton.
ठीक है, मेरे पास फोर्सेस की वैल्यू आ गई। अब फोर्स की वैल्यू के बाद जब फोर्स की सारी वैल्यू मेरे पास आ गई तो यहाँ पर यूनिट ध्यान रखिएगा किलो न्यूटन में और मोमेंट की किलो न्यूटन मीटर में। तो मैं निकालूँगा बेंडिंग मोमेंट। तो ध्यान से देखिए, फॉर बेंडिंग मोमेंट, तो बेंडिंग मोमेंट जब मैं निकालूँगा तो मोमेंट्स मुझे चाहिए, तो फोर्स इंटू डिस्टेंस से मुझे आएँगी मोमेंट्स। तो सबसे पहले दो चीजें सबको पता है कि सपोर्ट्स पर, सिंपली सपोर्टेड बीम के सपोर्ट्स पर बेंडिंग मोमेंट हमेशा जीरो होते हैं। क्यों? क्योंकि वहाँ पर लेंथ जीरो होती है, तो इसलिए ए और बी पर जीरो पता है हमें। अब हमने स्टार्ट किया सी पर निकालना। तो जब हम पॉइंट सी पर पहुँचेंगे तो देखिए ध्यान से, अच्छा मैं शियर फोर्स बना लेता हूँ, शियर फोर्स डायग्राम मैं बना लेता हूँ यहाँ से। तो देखिए शियर फोर्स डायग्राम कैसा बनेगा, ए पर 12, ये मैं पहुँच गया 12, ठीक है, सी पर भी 12, तो ये मैंने टिक कर लिया सी पर 12, यहाँ से यहाँ कोई लोड नहीं है इसलिए कांस्टेंट मूव किया। सी पर 12, सी के बाद आपके डी पर आया माइनस एट की वैल्यू, तो यहाँ पर मैं डी पर माइनस एट ये टिक कर लिया मैंने, that is eight, यहाँ पर भी 12 है, यहाँ पर भी 12 है, ठीक है, और बी पर प्लस एट। तो अब आपने देखा यहाँ पर कांस्टेंट मूव कर रहा है। अब बहुत लोगों के दिमाग में यह भी आएगा कि सर ये यहाँ से यहाँ जाएगा और यहाँ चला जाएगा, लेकिन नहीं जाएगा, क्योंकि अगर यहाँ से यहाँ और यहाँ गया तो इसका मतलब ये हुआ कि shear force diagram constant move करेगा, और कांस्टेंट तब मूव करता है जब पॉइंट्स, दो पॉइंट्स के बीच में कोई लोड ना हो, लेकिन यहाँ पर सी और डी के बीच में लोड है, तो इसलिए ये कुछ ऐसे मूव करेगा, यहाँ पर मिलेगा और यहाँ से यहाँ तक फिर कांस्टेंट मूव करेगा और ये फिर ऊपर चला जाएगा प्लस एट, इस पॉइंट को एट में लिख लेता हूँ। तो ये बनेगा हमारा shear force diagram, that is called SFD। ठीक है, अब मुझे बनाना है बेंडिंग मोमेंट डायग्राम। तो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम में हम देख लेते हैं। तो देखिए पॉइंट ए पर आप हो तो पॉइंट ए पर M A, moment at A zero, support है, मोमेंट एट सी, अब ध्यान से देखिए पॉइंट सी पर खड़े हो आप, ये पॉइंट सी है 12 वाला, ये पॉइंट सी है, पॉइंट सी से आपने पॉइंट ए की तरफ देखा, कितना लोड, अगर यहाँ पर आप लाइन खींचोगे तो कितना लोड, 12 किलो न्यूटन का लोड, कितनी दूरी पर, 1 मीटर की दूरी पर। सो 12 इंटू वन आ जाएगा मेरा 12 किलो न्यूटन इंटू मीटर। क्यों मीटर? क्योंकि मैंने लेंथ का भी मल्टीप्लाई कर दिया, 1 जो है वो मेरा लेंथ को शो कर रहा है। अब मैं पहुँचा पॉइंट डी पर, पॉइंट डी पर मैं पहुँचा तो पॉइंट डी पर ध्यान से देखिए कितना लोड आ रहा, ये पॉइंट डी है। पॉइंट डी पर जब मैं पहुँचा तो मेरे पास देखिए ध्यान से कितना लोड आ रहा, 8 किलो न्यूटन का। किसी एक सपोर्ट से आप ले लीजिए, इधर से ले लीजिए, इधर से, सिंपल हमारे लिए इधर पड़ेगा इसलिए हम इधर से लेते हैं। तो पॉइंट एट, ये जो है 8 का जो पॉइंट है डी पर, ये पॉइंट बी से कितनी दूरी पर, 2 मीटर की दूरी पर। तो डी पर अगर मैं देखूँ M D that is eight into two that is sixteen kilo newton into metre, ठीक है। और पॉइंट बी पर वैल्यू हो गई 0, ठीक। अब यहाँ पर एक नई चीज आपको सीखने को मिलेगी, और वो नई चीज क्या है, अगर मैं एक ऐसा एक डॉटेड लाइन सा बना देता हूँ कि आपको सिंपल समझ में आ जाए कि कहाँ पर कौन सा पॉइंट को इंट्रोड्यूस किया जाएगा। अब आपने यहाँ पर एक चीज ध्यान से देखी कि पॉइंट शियर फोर्स डायग्राम ने अपना साइन चेंज किया। यहाँ पर इस पॉइंट को अगर मैं एम मान लेता हूँ तो शियर फोर्स डायग्राम ने पॉइंट एम पर प्लस से माइनस की ओर गया। अब आपसे ये पॉइंट पूछा जाता है कि इसकी डिस्टेंस कितनी है, ठीक है। इसकी डिस्टेंस निकालने के लिए, और एक चीज क्यों पूछा जाता है, क्योंकि जिस पॉइंट पर शियर फोर्स डायग्राम जीरो होता है सिंपली सपोर्टेड बीम में, उस पॉइंट पर बेंडिंग मोमेंट मैक्सिमम होता है, तो आपको निकालना पड़ेगा। अब आपको x की, अब ऑब्वियस सी बात है बेंडिंग मोमेंट निकालना है तो हम हर जगह लेंथ के मल्टीप्लाई कर रहे हैं। अब हमें लेंथ की तो दूरी चाहिए होगी ना, लेंथ यहाँ से कितना है तभी तो हम निकाल पाएँगे। तो लेंथ हम कैसे निकालते हैं, हम निकालते हैं सिमिलर ट्रायंगल रूल से। आपको पता है ये एक ट्रायंगल बन रहा है और यहाँ पर ये एक ट्रायंगल बन रहा है, तो इन दोनों ट्रायंगल्स को, ये वाला ट्रायंगल और ये वाला ट्रायंगल, इन दोनों को हम सिमिलर मान लेते हैं। तो ध्यान से देखिए, तो सिमिलर ट्रायंगल के रूल के हिसाब से देखिएगा तो मैं ये बोल सकता हूँ कि base upon perpendicular equal to base upon perpendicular, यही इनकी प्रॉपर्टी होती है, इनकी साइड्स का रेशियो इक्वल होता है। तो मैं लिख सकता हूँ इस ट्रायंगल में देखिएगा x upon twelve equal to ये पूरी, ये छोटी सी डिस्टेंस, ये छोटी डिस्टेंस कितनी है, two minus x, so two minus x divided by ये दूरी कितनी है, 8। तो यहाँ से हम x की वैल्यू निकाल लेंगे, ठीक है। तो आप लोग कोशिश करिए और कमेंट में मुझे बताइएगा। मेरे पास वैल्यू है तो ये x की वैल्यू आएगी 1.2 मीटर, तो this x is 1.2 metre, ठीक है, ये 1.2 मीटर आया।
अब जब 1.2 मीटर आ गया तो अब मुझे उस पॉइंट पर मूवमेंट भी चाहिए, है ना, इस पॉइंट पर मूवमेंट भी चाहिए, तो मैं यहाँ लिख लेता हूँ, है ना, मूवमेंट की वैल्यू। तो moment at M, M M से मैं शो कर देता हूँ। अब ध्यान से देखिए, आप खड़े हैं पॉइंट एम पर, आप पॉइंट एम पर खड़े हैं, आपने देखा इस पॉइंट को, क्योंकि मूवमेंट ऑब्वियसली बात है जहाँ से हम लेते हैं उसके उधर साइड, तो हम पहुँचे इस पॉइंट पर। यहाँ पर हम क्या कर रहे थे, ध्यान से देखिए, आप खड़े थे पॉइंट सी पर, आपने इस सपोर्ट को देखा, ये देख लिया, आप यहाँ पर खड़े थे, इस सपोर्ट को देख लीजिए, यहाँ पर बीच में है, या तो आप इधर से ले लीजिए या तो इधर से ले लीजिए, तो हम यहीं से देखते हैं। तो पॉइंट एम से जब आप इस पॉइंट को देखोगे तो आपको मिलेगा ट्वेल्व। ट्वेल्व पॉइंट एम से कितनी दूरी पर, तो 1.2 प्लस 1, तो मैं ये लिख सकता हूँ कि 12 into 1.2 plus 1, 12 kilo newton M से कितनी दूरी पर, ये पॉइंट ए यहाँ से कितनी दूरी पर, 1 मीटर प्लस 1.2 मीटर की दूरी पर, है ना। क्लियर है, एक बार ध्यान से देख लीजिए। तो ये आ गया। इसके बाद आगे हमारे पास आ रहा है यूडीएल। अब ध्यान से देखिए, ये यूडीएल पूरा सी और डी के बीच में लगा हुआ है, लेकिन हमें पूरे यूडीएल से मतलब ही नहीं है, हमें केवल इतने डिस्टेंस से मतलब है 1.2 मीटर की दूरी, क्योंकि ये एम से ही हम ले रहे हैं। तो जैसे ही हम यहाँ पर पहुँचे तो हमें मिला यूडीएल। यूडीएल कितना नीचे की ओर लग रहा है, इसलिए माइनस कितना 10 किलो न्यूटन का, कितनी दूरी पर, बहुत लोग बोलेंगे 2 मीटर की, लेकिन नहीं, 1.2 मीटर की। क्यों? क्योंकि हमें मतलब इतनी ही दूरी से है। और एम से इसके मिड ऑफ द सेक्शन की दूरी कितनी, तो that is 1.2 divide by 2। ध्यान समझिएगा, एक बार और मैं इसको बता देता हूँ। आप पॉइंट एम पर खड़े हैं, पॉइंट एम से आपने पॉइंट ए को देखा, तो पॉइंट ए पर कितना लोड, 12 किलो न्यूटन का लोड। पॉइंट एम से पॉइंट ए की दूरी कितनी, 1 मीटर प्लस 1.2 मीटर। तो मैंने ये इक्वेशन बना ली। फिर यहाँ पर एक यूडीएल डाउनवर्ड एक्ट कर रहा है, तो डाउनवर्ड एक्ट करने के लिए और डिस्टेंस कितनी डिस्टेंस पर एक्ट कर रहा है, 2 मीटर की, लेकिन हम एम पर खड़े हैं और एम से हमें इधर की ओर का मतलब है, अगर इस सपोर्ट से लेते तो इधर मतलब होता, इधर की ओर अब मतलब है, तो इस सपोर्ट से इधर मतलब है, तो मतलब इतनी दूरी कितनी, 1.2, तो 10 किलो न्यूटन का लोड कितनी दूरी पर, 1.2 मीटर की दूरी पर, और कंसंट्रेटेड कहाँ होगा, उसके मिड ऑफ द सेक्शन पर, अभी मैंने बताया था। तो उसका मिड ऑफ द सेक्शन कहाँ होगा, 1.2 का आधा उसका मिड ऑफ द सेक्शन होगा। इस इक्वेशन को आप सॉल्व करोगे तो आपके पास वैल्यू आएगी 19.2। So M M will be equal to 19.2 kilo newton metre. ठीक है, अब आप बनाओगे शियर, अ, बेंडिंग मोमेंट डायग्राम। तो बेंडिंग मोमेंट डायग्राम बनाने के लिए यहां पर मैं बनाऊंगा bending moment diagram. Point A और पॉइंट बी पर जीरो, पॉइंट सी पर ट्वेल्व, ये रहा पॉइंट सी, यहां पर मैंने बना लिया ट्वेल्व, पॉइंट डी पर सिक्सटीन, ये रहा वो पॉइंट जो है सिक्सटीन, और यहां पर पॉइंट यहां पर, तो यहां पर एक वैल्यू आएगी जो है नाइनटीन पॉइंट टू, कहां पर, यहां से होकर जाएगी। तो यहां पर मैं एक पॉइंट बना लेता हूं, that is nineteen point two और उधर साइड जीरो। अब ध्यान से देखिएगा इसको बनाएंगे कैसे। यहां से यहां तक shear force diagram constantly move कर रहा है, तो बिल्कुल सही। ये है जीरो डिग्री का कर्व, ये है वन डिग्री का कर्व और फिर ये है जीरो डिग्री का कर्व। तो जीरो डिग्री के कर्व के नीचे बनेगा वन डिग्री का कर्व और वन डिग्री के कर्व के नीचे बनेगा टू डिग्री का कर्व। टू डिग्री का कर्व क्या होता है? पैराबोला। तो यहां पर बनेगा एक पैराबोला जिसका हाईएस्ट पॉइंट होगा जहां पर ये जीरो था, और यहां से यहां तक फिर जीरो डिग्री का कर्व, तो फिर यहां से यहां तक वन डिग्री का कर्व हम बना देंगे। तो ये बन गया मेरा बेंडिंग मोमेंट डायग्राम। समझ में आया? और हाँ, एक चीज और बता दूं, ये जो दूरियां मैंने ली है ना बारह, उन्नीस, सोलह, ये इस लाइन से ली है। ये बारह, ये जितनी भी दूरियां हैं आठ, ये सब इस पॉइंट से ले रहा हूं, इस लाइन से मैं ले रहा हूं, ठीक है। तो कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। तो I think आपको ये चीजें क्लियर हुई होंगी। अगर किसी को और भी टाइप का कोई डाउट आता है तो मुझे जरूर बताइए, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।